आई होप सब लोग ठीक से होंगे। फ्रेंड्स, आज मार्केट कहाँ के लिए जाएगी एंड इस वीक का पहला डे है ये। क्या मार्केट यहाँ से एक और नया हाई बना सकती है या मार्केट यहाँ से वापस सेलिंग में आएगी? तो चलिए देखते हैं हम यहाँ से मार्केट का आज डेली बेसिस के ऊपर क्या है यहाँ का मार्केट का व्यू। सबसे पहले हम यहाँ पे वन डे के ऊपर चेक करेंगे डेली बाइस। तो जो लास्ट फ्राइडे को मार्केट क्लोज हुई थी वो बाइंग के अंदर क्लोज हुई थी एंड जो इसका प्रीशियस वाला कैंडल था उसका इसने टॉप ऊपर क्लोज किया। दैट मीन्स कि डेली बाई ये दिखा रहा है कि मार्केट यहाँ से बाई इसमें ही जाएगी, बाइंग में जाएगी, लेकिन कितना जाएगी वो भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारा जो ऑल टाइम हाई है वो इसके एकदम साथ में है टू सेवन फाइव एट। चलिए अब हम आते हैं छोटे टाइम फ्रेम के ऊपर कि मार्केट का क्या पैटर्न है एंड नया ऑल टाइम हाई बन सकता है कि नहीं बन सकता है, क्योंकि देखिए ये है मार्केट का वन टाइम के ऊपर एक परफेक्ट, ये देखिए चार्ट पैटर्न, ये यहाँ से अप ट्रेंड स्टार्ट हुआ था वन आवर के ऊपर। अगर हम देखेंगे इसको कुछ इस तरह से ये था, ये वन आवर के ऊपर एंड इससे पहले ये वाली स्टेज में मार्केट होते ना, वो एक ड्रीम सेटअप था उन लोगों के लिए जिन लोगों ने यहाँ पे इस एंट्री, इस ब्रेकआउट के ऊपर एंट्री ली एंड अभी तक ऑलमोस्ट 1500 प्लस पिप का प्रॉफिट कर चुके हैं। 2600 पे एंट्री ली थी एंड अभी सताईस सौ पचास मार्केट जा चुकी है। एंड देन देखिए यहाँ पे एक होता है ब्रेकआउट, यहाँ से हमारा हुआ ब्रेकआउट एंड एक डबल बॉटम लगा के मार्केट वापस इसके लिए जा रही है। तो अब ये है हमारा ऑल टाइम हाई, यहाँ से ऊपर कभी मार्केट नहीं गई है, तो हम क्या एक्सपेक्ट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए, अगर आप नए ट्रेडर हो या अगर आपको फ्री में हमारे वीआईपी ग्रुप में ज्वाइन होना है तो डिस्क्रिप्शन के अंदर हमने अपने व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दे रखी है, इन्फॉर्मेशन के लिए बोल रहा हूँ, वहाँ पे ज्वाइन होकर मेरे से कॉन्टैक्ट करो, मैं आपको अपने फ्री वीआईपी ग्रुप के अंदर ऐड कर दूंगा कर दूंगा। उसके टर्म एंड कंडीशन ये है कि या तो आपका Exness के ऊपर अकाउंट होना चाहिए या आपको अकाउंट क्रिएट करना है हमारी लिंक से। अगर आपका अकाउंट ऑलरेडी बना है Exness के ऊपर तो आपको अपनी आईबी चेंज करनी है। आईबी कैसे चेंज करते हैं हमने यहाँ पे वीडियो बना के रखा है, आप ग्रुप में ज्वाइन होकर मेरे से कॉन्टैक्ट करो, मैं आपको पर्सनली भी सेंड कर दूंगा। बाकी अगर आपका Exness के ऊपर अकाउंट नहीं है तो अभी अपना अकाउंट क्रिएट करो हमारी लिंक से, देन मेरे को स्क्रीनशॉट सेंड करो, व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होकर पर्सनली मैं आपको ऐड कर दूंगा। तो देखिए अब आते हैं यहाँ पे, ये है पहला टारगेट के मार्केट ऑल टाइम हाई को वापस से जो इसकी लिक्विडिटी है वहाँ खाने जाएगा। इसकी मोर पॉसिबल ऑलमोस्ट 90%, मतलब हम एज अ चार्ट को देख के बोल सकते हैं हंड्रेड परसेंट कुछ भी नहीं होता मार्केट में, क्योंकि जो चार्ट कह रहा है वो यही कह रहा है कि इसको वापस मार्केट जा रहा है टच करने के लिए। हो सकता है कुछ पॉइंट नीचे से ही वापस आ जाए, अब कंफर्म नहीं है, ठीक है, बट जो पैटर्न है वो ही बता रहा है। तो यहाँ पे पहला पॉइंट ये हो सकता है कि मार्केट इसको ब्रेक करे, आपको एंट्री नहीं करनी है, आप वहाँ तक बाय कर सकते हो, बट आपका एसएल साथ में ऊपर जाना चाहिए। यहाँ से एक वापस अगर आती है मार्केट, देन वापस से एक रिटेस्ट करके, जिसको हम बोलते हैं कि वापस से एक बना के वापस गेन करेगा बाइंग का मोमेंटम, देन हम बाइंग के लिए जाएंगे सीधे यहाँ से धीरे धीरे 80 का टारगेट, देन 90, देन हम 3000 के लिए जा सकते हैं। बट मान लो अगर ये सेटअप फेल होता है, मार्केट इस वाले पॉइंट को यहाँ, यहाँ पे, यहाँ पे एंड यहाँ कहीं से वापस एक रिवर्सल लेती है तो क्या होगा, वापस मार्केट इसी पॉइंट पे आएगी। टू सेवन टू ज़ीरो पहला टारगेट रहेगा इसका, हो सकता है वापस बाइंग में जाए मार्केट। तो इसके कुछ पॉइंट है जो आपको मार्क करने हैं, वो पहला तो ये रहेगा two seven two zero important point है इसका। सेकंड है इसका टू सेवन ज़ीरो ज़ीरो, क्योंकि अगर मार्केट नीचे गिरेगी तो ये ऐसे पॉइंट है जहाँ से आपकी बाइंग एंट्री बनेगी। तो बाइंग एंट्री का आपको ध्यान रखना है वापस से अगेन। एंड थर्ड अगर मैं इसको रिमूव कर दूँ यहाँ पे तो यही वाला पॉइंट है मार्केट का two seven four zero. Two seven four zero बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर मैं इसको पंद्रह मिनट के ऊपर लूँगा तो देखिए आपको दिखेगा कि टू सेवन फोर ज़ीरो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे नीचे, इससे पहले मार्केट इस वाले जोन के अंदर मार्केट चल रही थी, ठीक है। ये देखिए इसके ऊपर गया, इसको ब्रेक किया, फेक मूव मिला, देन वापस से इसके अंदर एंड देन अब वापस इसको ब्रेक किया है। तो अगर इसको मोर स्ट्रॉन्ग बाई जाना होगा तो यहाँ पे तो ऑलरेडी देखिए एक रिटेस्ट लग चुका है यहाँ पे, एंड देन ये मार्केट अब जा रही है इस वाले पॉइंट के लिए। देखिए जो मैं रिटेस्ट की बात कर रहा था वो यहाँ पे मिल चुका है हमें। फिर इसको बोल सकते हैं कि फेक ब्रेकआउट नहीं, जैसे यहाँ पे था। देखिए इस वाले पॉइंट को देखो आप, ब्रेक हुआ, वापस आया, फिर नहीं गया, सीधे नीचे फॉल हो गया। बट यहाँ पे वैसा नहीं हुआ, ब्रेक हुआ, फॉल आया इस पॉइंट पे, फिर सपोर्ट लिया। तो ये कंफर्मेशन होती है कि अब मार्केट यहाँ से वापस से बाइंग मोमेंटम गेन कर रही है। तो अब यहाँ का टारगेट होगा यहाँ पे two seven eight, two seven six zero या फिफ्टी एट जो ऑल टाइम हाई है, इसको टच करने के लिए जाएगा। अब अगर ये वापस सेलिंग में आता है तो फिर से यही पॉइंट बनेगा बाइंग जोन हमारा। मान लो यहाँ से जाता है, ठीक है, यहाँ से फेल होता है, बाई नहीं ब्रेक कर पाता है, वापस आएगा सेलिंग में, यहाँ से फिर से बाइंग की अपॉर्चुनिटी बन सकती है। अगर वापस बाइंग होगा तो आपको अगेन इसी च-, इसी से बाई करना है, देन वापस आप वेट करोगे यहाँ पे ब्रेकआउट होता है कि नहीं। ब्रेकआउट होने का मतलब नहीं कि आपको बाई करना है, ब्रेकआउट मीन्स मार्केट वापस गिर सकती है, लेकिन अगर गिरेगी नहीं, यहाँ पे एक्सपोर्ट लेगी, इस तरह से वापस एक नया हाई बनाएगी। तो आपको यहाँ पे फिर इस पॉइंट का ध्यान देना है कि मार्केट अपना ब्रेक करके यहाँ पे रीटेस्ट ले रही है कि नहीं, सपोर्ट ले रही है कि नहीं, ये वापस से फॉल हो रही है, ठीक है। तो आपको इस तरह से देखो, यहाँ पे हुआ था ट्रैप, यहाँ पे ट्रैप हुआ था, ब्रेकआउट हुआ देखिए यहाँ पे, बट वापस यहाँ से टेस्ट नहीं लिया बल्कि मार्केट नीचे गिर गई, तो दैट मीन्स ट्रैप था, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पे भी ट्रैप था, ये फोर बीस को ब्रेक किया, वापस ऊपर गया, बाइंग में चले गया, ट्रैप था। यहाँ पे देखिए ये ब्रेक हुआ, एक टेस्ट लिया है, अभी यहाँ तक गया है, अब कितना इसको कंटिन्यू करता है वो डिपेंड करता है मार्केट यहाँ से कितना मोमेंटम लेती है। तो ये अगर टारगेट होगा तो यहाँ पे, अब मान लो ये अगर ब्रेक होता है, देखो यहाँ से ब्रेक होने का मतलब होगा कि मार्केट कितना मोमेंटम लेगी, हम जो एक्सपेक्ट करेंगे वो होगा हमारा चालीस से फिफ्टी एट कितना बनता है, दो सौ पिप।
हम सिंपली इसी पॉइंट को ऐसे यहाँ से उठा के इतना ले लेंगे तो कितना बनता है ये सेवेंटी सेवन या एट्टी के आसपास मार्केट इस इतना एक रेंज दे सकती है नॉर्मली। लेकिन अगर आप देखोगे तो मंडे को यहाँ पे कुछ हॉलीडेज़ भी है कुछ बैंक्स के अंदर, तो हो सकता है उतना बड़ा मूवमेंट ना मिले हमें, तो एक नॉर्मल मूवमेंट हमें मिल सकता है। अगर ब्रेक होता तो हमारा मैक्सिमम टारगेट होगा पहले सताईस सौ अस्सी हो सकता है कि मार्केट अगर इसको अच्छे से ब्रेक करके एक रिटर्न लेगी तो टू सेवन एट ज़ीरो तक मार्केट जाके अपना एक वापस से फिर सेलिंग पैटर्न बना सकती है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। बाकी मोर अपडेट्स के लिए आपको हमारे वीआईपी ग्रुप को ज्वाइन करना है जो कि फ्री में है अभी के लिए, एंड साथ में अकाउंट हैंडलिंग की भी सर्विस है, उसके लिए भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। कोई भी डाउट रहेगा नीचे ग्रुप में ज्वाइन होकर आप मेरे से कॉन्टैक्ट कीजिएगा, आपकी फुल सपोर्ट की जाएगी। Thank you friend.